अलो फ्रेंड्स दिस इस पंजवानी अगेन दोस्तों आज हम ओरेकल में सीखेंगे कैसे हम किसी टेबल का नाम चेंज कर सकते हैं मतलब नाम उसको हम रीनेम कर सकते हैं कुछ नया नाम अगर हमें देना है टेबल का तो हमें पता ही कि हमने एक टेबल बनाया था इस्टूडें सायद अफी इसमें कोई डेटा आपको शों नहीं होगा ठीए टेबल तो exist कर रहा है अभी इसमें कोई डेटा नहीं है ठीकि तो मैं इसमें कुछ रिकोर्ड इंसर्ट करता हूँ insert into student फिर मैंने लिखा values और मैंने यहाँ पे कुछ role number दे दिया name दे दिया और semester दे दिया ठीक आपको पता होगा कि हमने तीन columns बनाये थे role number, name और semester तो इन तीनों में आपने कुछ data sign कर दिया ठीक है तो यह record insert हो गया मैंने एक और record insert किया मैंने कुछ नाम दे दिया और कुछ sorry कुछ ID दे दिया नाम में change कर देता हूँ x y z और semester मैंने दे दिया six ठीक है तो यह record यहाँ पे insert हो गया दो record insert करने के बाद मैंने data search करके देखा select star from student ठीक है तो आप देखेंगे student table से यह दोनो record सर्च हो कि यहाँ पे आ रहे हैं ठीक है अब आप क्या चाहते हैं ठीक है अब मैं यहाँ पे चाहता हूँ कि मुझे इस table का नाम change करना है ठीक है तो उसके लिए rename command रहेगी आप लिखेंगे rename table का जो पुराना नाम रहेगा rename student to stu ठीक है मैं चाहता हूँ student table का नाम मुझे क्या रखना है stu रखना है ठीक है इसा लिखके मैंने enter किया तो यहाँ पे message आ गया table का नाम change हो चुका है table renamed अब आपने search करके देखा आपने लिखा select staff from student अब आपको बता है आपने नाम change कर दिया है तो आपको यहाँ पे message आएगा table और view does not exist इस नाम का बोल रहा है कोई table नहीं है ठीक है क्यों message आ रहा है क्योंकि नाम तो हम बदल चुके हैं ठीक है अब हम उसको पुराने नाम से access नहीं कर सकते हैं तो हमने जो नया नाम table का दिया है stu वो मैंने लिखा enter किया तो आप देखेंगे record search हो के आ गए तो rename command से आप क्या कर सकते हो existing table का नाम change कर सकते हैं so I hope कि यह आपको पुरी तरीके से clear हुआ होगा कोई doubt है तो आप मुझे comment कीजिए हुआ हुआ है